मैं बैचलर हूँ तो कुछ बैचलर की अभी क्या जद्दु जहर चल रही है सब लोग कहते हैं शादी कर लो लेकिन उसके मन में कैसे खयाल आते हैं तो वो थोड़ा दो बंक्तियां हैं बहुत छोटी सी है कि अभी अभी तो हमने घर बनाया है अभी अभी तो हमने घर बनाया है तुम रिष्टा लेकर आए हो अभी अभी तो हमने घर बनाया है तुम रिष्टा लेकर आए हो और अखेले तो नहीं साथ बरबादी लेकर आए हो और अखेले तो नहीं साथ बरबादी लेकर आए हो यह मैंने इसलिए पढ़ दिया कि शादी के बाद शायद न पढ़ पाऊं। पहले ही पढ़ दिया। ठीक है तो अब आगे कुछ पढ़ता हूँ कि एक नजम लिखी है मैंने फेस्वोप पर काफी लोगन बहुत पसंद किया है कमेंट किया है तो मैं सोचता हूँ थोड़ा सुना दूँ आपके सामने उस नजम का नाम है डर डर हम सब के अंदर होता है जो डर तो उस डर को मैंने अपने शब्दों में पिरोया है तो आप लोग थोड़ा सा सुनिएगा और बताएगा अंत में कि एक डर घर करके बैठा है एक डर घर करके बैठा है मेरे अंदर भी एक भाबुक इंसान रहता है नई नई खाईशे करता है जिनको करने से भी दरता है हर पल पल लड़ता है न ढंसे खाता है न ढंसे पीता है न ढंसे रहता है न सोता है नहीं रोता है न सोता है नहीं रोता है बस एक बात ही कहता है कि अनराग क्यों बेसुदसा रहता है कि अनराग क्यों बेसुदसा रहता है मुखबत के अलावा पे कुछ अलग लिखना भी चाहता हूं तो उसी पर है कि मुफलसी भी हसके सह गए मुफलसी सभी जानते हैं गरी कि मुफलसी भी हसके सह गए छत न मिली तो तेरे दिल में ही रह गए मुफलसी भी हसके सह गए छत न मिली तो तेरे दिल में ही रह गए और समय के जौरों से समंदर को क्या लेना जाने कितने दरियाओं को संग लेकर बह गए और अल्ला शेर इसी गजल का है कि सब सच दिखाई देता है आज जमाने की दर्मिया सब सच दिखाई देता है आज जमाने के दर्मिया सब सच दिखाई देता है आज जमाने के दर्मिया बर्शों पहले माबाप जो गुसे में कह गए बर्शों पहले माबाप जो गुसे में कह गए एक बार माबाप के लिए तो तालियों बजा दो हो जाए कालियों की घर्मार्ट से आप लोग ठोड़ा जुड़े रहे हैं मुझे अच्छा लगए आप लोग सुनना चाहें तो कुछ और भी सुनाओं के टाइम हो गया मेरा टाइम हो गया चीज़ थैंक